KBC Amitabh Bachchan ने साझा किया कि कैसे उन्होंने एकलव्य की शूटिंग के दौरान खुद को घायल कर लिया। Amitabh Bachchan ने अपने शूटिंग अनुभव का खुलासा किया जब उन्हें 2007 की action film Eklavya, the royal guard के लिए ऊंटों के झुंड में कूदना पड़ा। मेगास्टार Amitabh Bachchan ने अपने शूटिंग अनुभव का खुलासा किया जब उन्हें 2007 की action film Eklavya, the royal guard की शूटिंग कौन बनेगा करोड़पति 14 फीट की शूटिंग के दौरान ऊंटों के झुंड में कूदना पड़ा। उन्होंने साझा किया कि लगभग 30 से 40 ऊंट दौड़ रहे थे और उनमें से एक ने उनके सिर में लात मारी। जब जालंधर के एक पशु चिकित्सक डॉ रोहित गुप्ता ने हॉट सीट संभाला तो उन्होंने मेजबान को अपने ज्ञानी जानवरों से प्रभावित किया। उन्होंने गाय की आवाज के मॉड्यूलेशन पर शोध किया है और ऊँटनी के दूध के लाभों को भी साझा किया है। उन्होंने यह भी बताया कि वे कैसे पानी का संरक्षण करते हैं और कैसे वे बहुत मजबूत और तेज हैं। उनकी बात सुनने के बाद Amitabh Bachchan ने एक फिल्म के लिए ऊंटों के साथ शूटिंग का अपना अनुभव साझा किया और बताया कि वह कैसे घायल हो गए। हालांकि फिल्म के सेट पर किसी ने भी उन पर विश्वास नहीं किया और उन्हें लगा कि वह सिर्फ अभिनय कर रहे हैं। बाद में प्रतियोगी ने Amitabh Bachchan से कहा कि उनकी पत्नी उनकी बहुत बड़ी प्रशंसक है और वह उन्हें KBC 14 फीट के सेट पर देखने के लिए उत्साहित थी। उन्होंने कहा, मेरी पत्नी चाहती थी कि मुझे हॉट सीट लेने में देरी हो और जब मैंने पूछा क्यों, तो उसने कहा, मैं मिस्टर बच्चन को और अधिक समय देखना चाहता हूँ। उन्होंने हॉट सीट पर आने और Amitabh Bachchan से मिलने के अपने अनुभव को साझा करते हुए कहा, मैं KBC पर होने से बड़ा अनुभव कुछ भी नहीं सोच सकता। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं नौ बादल पर हूँ। यह अद्भुत था। मैं शो में बिताए गए अपने समय को कभी नहीं भूलूंगा।